Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपके साथ राजवीर की full winter hair care routine की वीडियो शेयर करूंगी, जिसमें Hair wash और Towel drying एंड ऑयलिंग की वीडियो शेयर करूंगी। होप गाइस आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। इसमें मैं फुल रूटीन आपके साथ शेयर कर रही हूँ, Winter routine. तो चलिए गाइज़ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ मैं राजवीर को करवा रही हूँ Hair wash. हफ्ते में अब मैं उसे एक बार ही Hair wash करवाती हूँ, क्योंकि विंटर स्टार्ट है और पानी को मैंने थोड़ा सा गर्म भी किया, गीज़र ऑन किया था, थोड़ा सा पानी गर्म किया, क्योंकि अब बहुत ज़्यादा ठंडे पानी से एक तो बाल अच्छी तरह से क्लीन भी नहीं होते हैं, Hair wash नहीं करवाया जाता। तो वीक में एक बार ही अब मैं उसे Hair wash करवाती हूँ। तो गाइज़ Hair wash के लिए मैंने आयुर हर्बल शैम्पू का यूज़ किया है। बहुत अच्छा वाला शैम्पू है। मुझे काफ़ी लोग कमेंट करते हैं कि इससे हमें हेयर फॉल की प्रॉब्लम होने लगी, ये शैम्पू अच्छा नहीं है, बट मुझे तीन साल हो गए हैं ये वाले शैम्पू को यूज़ करते हुए, कम से कम ढाई साल तो हो ही चुके हैं। तो मुझे ऐसा कुछ भी नहीं लगा कि इससे हेयर फॉल हो रहा है या फिर ये शैम्पू इसमें केमिकल वगैरह ज़्यादा है। तो मुझे इस शैम्पू के रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगे हैं। आप पिछले दो ढाई सालों से जशन, राजवीर, अर्श सबकी वीडियोस देख रहे हैं, तो उनके बालों बालों की लेंथ कितनी ज़्यादा इंक्रीज़ हुई है, कितने हैवी उनके बाल हुए हैं। और जो भी रूटीन है, जो भी मैं ऑयल यूज़ करती हूँ, शैम्पू यूज़ करती हूँ, वो सभी की वीडियो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो आप सबको पता है कि आयुर शैम्पू ही मैं काफ़ी टाइम से उनके बालों पर यूज़ कर रही हूँ, इसी से उनके बाल इतने ज़्यादा हेल्दी हुए हैं। तो मुझे ऐसा कुछ नहीं लगता कि इस शैम्पू से हेयर फॉल होता है या फिर इसमें केमिकल ज़्यादा है। तो राजवीर के बालों में ना काफ़ी ज़्यादा ऑयल लगा हुआ है, इसीलिए जब मैंने फ़र्स्ट टाइम शैम्पू अप्लाई किया तो इतनी झाग नहीं हुई, इतना लेदर नहीं किया, क्योंकि ऑयल बहुत ज़्यादा उसके बालों में लगा हुआ था। तो एक बार शैम्पू करने से ना बाल काफ़ी ज़्यादा क्लीन हो जाते हैं, ऑयल निकल जाता है, डस्ट निकल जाती है। तो दोबारा मैं उसके बालों पर शैम्पू करूँगी, फिर शैम्पू बहुत अच्छा लेदर करेगा और बाल उसके बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो जाएंगे। आप चाहे तो शैम्पू को पानी में मिक्स करके भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए सेकंड टाइम जब मैं शैम्पू करती हूँ ना तो शैम्पू बहुत ही अच्छा लेदर करता है, इतनी अच्छी इसकी झाग हो जाती है। अब विंटर स्टार्ट है तो मैं इसे हफ्ते में एक बार ही Hair wash करवाती हूँ, क्योंकि इतने जल्दी बाल गंदे नहीं होते। गर्मियों में स्वेटिंग की प्रॉब्लम होती है, जिस वजह से मुझे वीक में दो बार Hair wash करवाना पड़ता है। तो देखिए कितना अच्छा शैम्पू लेदर कर रहा है। काफ़ी रीज़नेबल प्राइस पर आप इसे लोकल मार्केट स्टोर से बाई कर सकते हैं। जस्ट वन फिफ्टी या टू हंड्रेड में आप इसकी वन के जी की बॉटल बाई कर सकते हैं। इतना अफोर्डेबल ये शैम्पू है। इसके साथ आपको कंडीशनर यूज़ करने की भी ज़रूरत नहीं है। तो देखिए अच्छी तरह से मसाज की है मैंने उसके बालों पर, फिर मैंने पानी डाला है। सारा शैम्पू बालों में से अच्छी तरह से निकल जाना चाहिए, बिल्कुल भी शैम्पू आपके बालों में नहीं रहना चाहिए।
अच्छी तरह से पानी डालकर सारा शैम्पू मैं बालों में से निकाल लूँगी। इसके बाद मैंने किसी भी कंडीशनर का यूज़ नहीं किया है क्योंकि मुझे ऐसी कोई नीड लगती नहीं है इनके बालों पर कंडीशनर यूज़ करने की। शैम्पू और ऑयलिंग से ही उनके बाल काफ़ी ज़्यादा अच्छे हो जाते हैं, काफ़ी हेल्दी उनके बाल हैं और बालों की लेंथ काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो रही है। राजवीर के बाल काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेट हैं, काफ़ी सिल्की और काफ़ी थिन बाल हैं उसके। जशन के बाल बहुत ज़्यादा हैवी हैं, लॉन्ग हैं, तो उसके ऑपोजिट राजवीर के बाल काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेट हैं, काफ़ी थिन बाल हैं उसके, बट लेंथ राजवीर के बालों के भी काफ़ी ज़्यादा लंबी है। तो देखिए राजवीर को मैंने Hair wash करवा दिया और लास्ट में मैं इस तरह से बन बना रही हूँ। तो इसके बाद मुझे Towel drying करनी है। Towel drying मैं बहुत ज़्यादा उसके बालों पर नहीं करती हूँ क्योंकि Towel drying करने से ना बाल काफ़ी ज़्यादा वीक हो जाते हैं। वेट बाल तो हमारे वैसे भी बहुत ज़्यादा वीक होते हैं। बहुत कम मैं उसके Towel drying करती हूँ। नेचुरली उसके बालों को एयर ड्राई होने देती हूँ। दो से तीन घंटे उसके बालों को सूखने में लग जाते हैं। ड्रायर वगैरह का मैं यूज़ नहीं करती हूँ, ना ही समर में ना ही विंटर में। दो तीन घंटे लग जाते हैं उनके बालों को सूखने में। उसके बाद मैं आ, उनके ऑयलिंग करती हूँ और फिर जूड़ा कर देती हूँ। तो देखिए इस तरह से मैंने राजवीर के Towel drying की है ताकि जो भी थोड़ा बहुत पानी है वो बालों में से निकल जाए। इसके बाद मैंने उसके बालों को अच्छी तरह से एयर ड्राई होने दिया। अब उसके बाल अच्छी तरह से सूख चुके हैं। मुझे करनी है ऑयलिंग। ऑयलिंग के लिए मैंने यहाँ पर डाबर आंवला ऑयल का यूज़ किया है। काफ़ी अच्छा वाला ऑयल है, आप ट्राई कीजिए, आपको इसके रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगेंगे और काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल है। ईज़िली आप लोकल मार्केट स्टोर से भी इसे बाई कर सकते हैं और ऑनलाइन भी आप इसकी बड़ी बॉटल ले सकते हैं। आप चाहे तो एमवे कंपनी का जो आंवला ऑयल है ना वो भी ज़रूर ट्राई कीजिए, उसके रिज़ल्ट इतने ज़्यादा अच्छे हैं ना। तो थोड़ा थोड़ा करके स्कैल्प एंड लेंथ पर मैंने अच्छी तरह से ऑयल लगाया है, मसाज की है। इसके बाद मुझे करनी है उसके कॉम्बिंग, टेंगल्स को रिमूव करना है और फिर मुझे उसके जूड़ा करना है। तो देखिए अच्छी तरह से मैंने सारे बालों पर उसके ऑयल लगा दिया है। टेंगल्स को अब मुझे रिमूव करना है, उसके बालों में बहुत ही ज़्यादा टेंगल्स थे। जब मैं उसे Hair wash करवाती हूँ ना, Hair wash करवाने के बाद बालों में टेंगल्स बहुत ज़्यादा आ जाते हैं। तो देखिए सारे टेंगल्स को मैंने ऑफ कैमरा ही निकाल लिए हैं क्योंकि टेंगल्स बहुत ज़्यादा थे। इसके बाद मैंने उसके जूड़ा किया है। रूटीन में मैं राजवीर को जूड़ा करके ही रखती हूँ। फुल वीक, पूरा वीक वो जूड़ा करके पटका वेयर करके ही रखता है। तो यही राजवीर की फुल रूटीन है। विंटर में इसी तरह से मैं उसके बालों की केयर करती हूँ, जिस वजह से उसके बाल इतने ज़्यादा हेल्दी हैं। तो अगर आप भी अपने बालों की अच्छी केयर करेंगे, बालों पर टाइम पर ऑयलिंग करेंगे, टाइम पर Hair wash करेंगे, अपने बालों को कवर करके रखेंगे, ब्रेड बनाकर रखेंगे, तो आपके बाल भी काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हो सकते हैं।
तो होप गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। Thanks for watching.